नमस्कार आप देख रहा हैं विराट 24 नियूस में पूटा इंदौर में एक महिला ने अपने पती को गला घोट कर मार डाला उसके शव को काट कर दफना दिया उसका सिर धर और हाथ पैर अलग-अलग जगर ठिकाने लगाए इसका खुलासा तब हुआ जब उसके बेटे ने अपने दोस्तों को इस बारे में बताया उसने कहा कि मम्मी ने पापा की हत्यागर बाथरूम में कार दिया है पुलिस ने महिला को हिरासत में ले लिया है पुलिस ने सुक्रवार सुबा उसके घर में खुदाई शुरू कर दी सबसे पहले बाथरूम की खुदाई की लेकिन पती बबलू की हत्या कर दी पुस्ताश में पता चला कि पती उसे आए दिन मार पीट करता था जिसके बाद सुनीता ने अपने एक दोस्त के साथ मिलकर उसकी हत्या कर दी वहीं पुलिस के मताबिक सुनीता बार बार अपने बयान बदल रही है सुनीता का पती बबलू उसे आए दिन बीटता रहता था और इसी दोरान उसकी दोस्ती रिजवान से हो गई दोनों ने पांच फरवरी को दाल बाठी बनाई बबलू को दाल में नशीला पदार्थ मिला कर खिला दिया जिससे वो बेहोश हो गया सुनीता और रिजवान ने उसकी गला घूट कर हत्या कर दी उसके हाथ पैर गरदन धर अलग-अलग कर दिये पुलिस के मताबिक महिला ने उसके शरीर के तुकड़ों को अलग-अलग जिगहों पर फेका और धर को जमीन में गाड़ दिया था महिला का बेटा नशे का आदी है उसने बुदवार को नशे में अपने दोस्तों के सामने कहा कि मम्मी ने पापा को मर कर बात्रूम में काड़ दिया है इसके बाद पुलिस ने सूचना मिलते ही गुरवार को महिला को हिरासत में ले लिया है वही मिली जानकारी के मुताबिक पहले गडेज धाम कॉलोनी में महिला रहती थी आठ दिन पहले ही वह उमरी खेडा कांकर में रहने आई थी उसके घर पर खुदाई का काम अब भी चल रहा है पडोसियोक्स के पूछने पर उसने बातरूम बनाने की बात कही थी पुलिस को सुनीता के दोस्त रिजवान की तलास है उसने साथ में मिलकर पूरे घर नकरम को अंजाम दिया था इस मामले में अभी उसके दोस्त को नहीं पकड़ा गया है लेकिन सुनीता और उसके बीच संबन्द होने की बात सामने आई है और इसी के चलते बबलू को रास्ते से हटाया गया है यह टेम्पो खड़ा उपार टेम्पो से नीचे साइड मा जाओ इप आला डावा के सामने नाम की महिदा ने अपने पती कुछलेंद्र उर्फ बबलू की रिपोर्ट गुमने की लिखाई थी यह साथ तारीक से बगर बोले कहीं चला गया है उसके तलाश की जा रही थी फिर बीच में तलाश के दौरान मुग्बिर से पता चला की महिदा घर चोड़के भागने की तैयारी में अपने पती को पहले नीन की गोलियां खिलाई और उसके बाद में भाईयों रिजवान ने उसको मारा जैसे भी मारा और काटा मारा क्योंकि बॉड़ी में किस पकार की चोटे हैं पीमसी पता चलेंगी तो मारने बाद उनने उसको एक छोटे से ड्रम में रखा हरे रंके और यहां यहां ले आए और बाद में उसने महिदा ने अगले दिन एक दिन बॉड़ी रही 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 पर घर पर अगले दिन उनने यहां पर सीवेश टेंग के बहांने गढ़्ड़ा ख़ुद वाया बड़ा उस गढ़्डे में उसको गाड़ा उसके ऊपर मट्टी डाली ऑपी सीमेंट से पैक करा दिये तो अब ही फिर उसकी बाड़ी का उत्खनन करके बाड़ी निकाली महिला और उसका बड़ा लड़का हमारी अभी रक्षा में है अब बने लड़के ने की मदश से उन्होंने बाडी के कुछ पार्ट हांत और पैर जो है वो कहीं इन दौर में कहीं देवगराडी यह तरह फिकवा हैं जिसको अब बरामत किया जाए तमाम बड़ी खपरों के लि पुजन का लुट्फ उठाने के लिए अवश्य पधारे हमारे अहां स्काई स्पेशल धाली के साथ जन्मदिन तिलक इंगेजमेंट रिसेप्शन के लिए हॉल उपलब्ध है ओनलाइन ओडर के लिए संपर्क करें 9039033661 पर पतायाद रखें स्काई रेस्टोरेंट विश